राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक पाँच मई का विचार। हृदय परिवर्तन की आवश्यकता। उडुपी के विश्व हिंदू सम्मेलन में पारित प्रस्ताव एवं निर्देशों को मात्र पवित्र उद्गारों द्वारा वास्तविक जीवन में चरितार्थ करना संभव नहीं है। सदियों पुराने दुराग्रह मात्र सद्विचारों अथवा स्वेच्छा से दूर नहीं हो सकते। कठोर परिश्रम व उचित प्रचार द्वारा नगर नगर, गांव गांव व घर घर जाकर लोगों को इन प्रस्तावों को स्वीकार करने एवं जीवन में उतारने का प्रशिक्षण देना होगा। वह भी केवल आधुनिक युग के दबाव में दी गई रियायतों के रूप में नहीं, बल्कि अतीत में हुई भूलों के लिए पश्चाताप जनित विनम्र भाव के आवश्यक सिद्धांत तथा जीवन शैली के रूप में अपनाना होगा। इसके लिए हृदय परिवर्तन एवं दृष्टिकोण में नैतिक तथा भावनात्मक परिवर्तन करना ही पड़ेगा। समाज द्वारा पीछे धकेल दिए गए बंधुओं की आर्थिक व राजनीतिक स्थिति में सुधार करने तथा उन्हें शेष समाज के समकक्ष कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा होने योग्य बनाने के लिए भगीरथ प्रयास करना होगा। परंतु यह भी स्वयं में अपर्याप्त है, क्योंकि संभव है कि यह समानता अलगाव की भावना को झटक फेंके बिना ही ला दी जाए। हमारा लक्ष्य केवल आर्थिक व राजनीतिक समानता नहीं, बल्कि वास्तविक परि, परिवर्तन व परिपूर्ण एकात्मता है। यह परिवर्तन सरकारी योजनाओं अथवा राज्य शक्ति के बूते का नहीं है। चालाकी पूर्ण जोड़ तोड़ में निपुण तथा एकता के नाम पर पैबंद लगाने वाले राजनीतिक दलों से भी यह काम संभव नहीं। इसके लिए आवश्यक है स्वतः स्फूर्त व श्रमसाध्य कार्य जो दैनंदिन जीवन के व्यवहार में परिलक्षित हो तथा आध्यात्मिक, नैतिक व सामाजिक स्तरों पर आयोजित हो। इसके लिए भजन कीर्तन अथवा रामायण व महाभारत की कथाओं को सुनाने आदि का कार्यक्रम किया जा सकता है, जहाँ सभी हिंदू विशुद्ध धर्म प्रेम की पवित्र धारा में समान भ्रातृभावना से अनुप्राणित होकर अस्पृश्य स्पृश्य आदि का भेद भूलकर एकत्र हो।
साक्षरता, स्वास्थ्य, खेल इत्यादि के प्रोत्साहन हेतु सेवा प्रकल्प प्रारंभ किए जा सकते हैं। इस हेतु आधुनिक दृश्य श्रव्य उपकरणों को भी उपयोगी ढंग से अपनाया जा सकता है। परंतु इन सभी गतिविधियों का केंद्र बिंदु हृदय को भी प्रभावित करना, एकताकारी सत्प्रवृत्तियों पर बल देना तथा मतभेदों की उपेक्षा करना होना चाहिए। इस स्वर्णिम सिद्धांत का अक्षरशः आचरण करने के कारण ही संघ में जाति, वर्ग, पंथ, भाषा अथवा अन्य किसी प्रकार के भेदों का नाम तक नहीं है। समाज के प्रत्येक क्षेत्र से आए लाखों स्वयंसेवक एक साथ उठते बैठते, खाते पीते तथा खेलते हैं। वे यह जानने की चिंता भी नहीं करते कि उनके बगल में बैठा स्वयंसेवक किस जाति बिरादरी का है। मेरी हार देश की जय हो, स्वार्थ भाव का क्षण क्षण क्षय हो। मेरी हार देश की जय हो, स्वार्थ भाव का क्षण क्षण क्षय हो। जल जल कर जीवन दू जग को, जल जल कर जीवन दू जग को, बस इतना सम्मान चाहिए, बस इतना सम्मान चाहिए। भारत माता की जय। वंदे मातरम।